तो जैसे ही मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं Real Project के ऊपर ही आपको keyword research करना एंड उसका SEO कंप्लीट करना सिखाने वाला हूं, तो हमारा एक ऑस्ट्रेलिया बेस्ड क्लाइंट है, तो उसके लिए जो है हम आज से keyword research करेंगे और Real Projects पे उसको इंप्लीमेंट करेंगे एंड उसके बाद में उसको गूगल पे रैंक में लेकर आएंगे। तो अगर आप भी जो है एक्सपर्ट बनना चाहते हैं SEO के अंदर तो बने रहे हमारे साथ में। आज से वीडियो कोई भी आए SEO से रिलेटेड तो जरूर आप लोगों ने उस पर कंप्लीट जो है फोकस देना है, सो that आपको भी पता चले Real Projects के ऊपर में कैसे काम किया जाता है। आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है because इसमें Real Project के लिए हम कीवर्ड कैसे रिसर्च कर सकते हैं, पूरा ए टू जेड जो है मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा गाइस। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना channel digital Manjit. सो अगर आप भी जो है हर महीने एक लाख रुपए से ज्यादा अमाउंट कर, अर्न करना चाहते हैं तो ऐसे में नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके बाय जस्ट पेइंग 99 रुपीज आप हर संडे को होने वाले फ्री वर्कशॉप के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं और ऐसे में इसके अलावा और आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है। तो चलिए अभी बढ़ते हैं हमारे आज के प्रोजेक्ट के लिए और हमारा आज का प्रोजेक्ट है कि एक ऑस्ट्रेलिया बेस्ड क्लाइंट है और क्या क्लाइंट है, क्या डिटेल्स उसकी चाहिए, कैसे keyword research करने के लिए प्लानिंग करेंगे, हर चीज in and out computer screen पे ले जाकर आपको सिखाने वाला हूं।
चलिए हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सबसे पहले हम बात करेंगे जो एक हमारा क्लाइंट है वो ऑस्ट्रेलिया बेस है, जिसके लिए हम अभी जो है उसको पहले सर्च करेंगे गूगल पे। तो गूगल पे जो है उनकी वेबसाइट हमने बनानी है और वेबसाइट बनाने के लिए अभी क्योंकि वेबसाइट एग्जिस्ट नहीं करती है तो इसीलिए हम जो है उसके लिए पूरा keyword research वगैरह सब चीजें करने वाले हैं, because SEO is equally important और उसको गूगल में नंबर वन पे लेकर आना है, सो that कि जब भी कोई सर्च करे तो हमारा ये जो, अ, कैफे है, लाइक लॉन्ज कैफे है, वो आपका सबसे पहले दिख जाना चाहिए। तो उसके लिए हमारा जो क्लाइंट का जो, अ, कैफे है वो है यहाँ पे, अ, ब्रू लॉन्ज कैफे एडिलेड। तो ये साउथ ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, यू कैन सी अगर करते हैं तो यहाँ पर ये उनके जो भी लाइक ऊबर ईट्स वगैरह हैं या वहाँ के जो और अदर, अ, लोकल वाले हैं उनके पास में ये लिस्ट हो चुका है। बट यू कैन सी जो खुद का उनका है वो यहाँ पर नहीं आ रहा है। साइड पे तो डेफिनेटली बिजनेस लिस्टिंग उसकी आ रही है, बट जो आना चाहिए वो नहीं आ रहा है, राइट, क्योंकि उनकी वेबसाइट की बात करें तो वो यहाँ पे नहीं दिख रही है। बट ये हमारा जो है एक बहुत ही स्पेसिफिक नेविगेशनल कीवर्ड हो गया, बिकॉज हमने यहाँ पे ब्रू लॉन्ज कैफे एडिलेड लिखा है, तो ये कीवर्ड तो हमें चाहिए है। तो पहले हम इसी को लिख लेते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया था, हम यहां पर एक एक्सेल शीट मेंटेन करेंगे और एक्सेल शीट के अंदर जो है यहां पे हम लिखेंगे लेट्स से, uh, keywords, देन उसके बाद में उसकी वॉल्यूम, देन उसके बाद में उसका कंपटीशन, राइट। तो यहाँ पे कीवर्ड हमने एक लिख दिया, इसको लिख लेते हैं बिकॉज ये तो हमें चाहिए चाहिए कीवर्ड। अभी वॉल्यूम वगैरह इस पे डेफिनेटली कुछ भी नहीं मिलेगी, राइट। अभी हम थोड़ा सा और रिसर्च करते हैं क्योंकि ये एक स्पेसिफिक नेविगेशनल कीवर्ड है। चलो अभी कीवर्ड और थोड़ा सा इसको नीचे स्क्रॉल करते हैं, लेट्स सी कि इसके नाम से कुछ और मिल रहे हैं। तो यू कैन सी यहाँ पे सिर्फ इतना ही मिल रहा है, reviews about the Brew Lounge Cafe and the menu for the Brew Lounge Cafe. तो यू कैन सी कोई भी अदर हमें जो keywords हैं वो यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं। So what we can do is हम थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं। अब हम यहां पर ये देख सकते हैं, यहां पे थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं एंड हमें ब्रू को हटा देना है क्योंकि ये एक स्पेसिफिक हो रहा है। अब यहां पे करके करते हैं तो यू कैन सी यहां पे cafe lounge opening hours, right. तो ये हमारा एक कीवर्ड्स हो सकता है। मीनिंग का कोई मतलब नहीं है। Lounge cafe bar near me, तो डेफिनेटली ये बार नहीं है तो मैं इस कीवर्ड को एग्जिस्ट नहीं करूंगा। बट यहां पे एक कीवर्ड और मिला, cafe lounge opening hours, right. तो ओपनिंग आवर्स को भी हम यहां पर एक लिख लेते हैं, एग्जाम्पल के लिए भी लिख रहे हैं, बाकी इसको कंसीडर करना है कि नहीं करना है वो हम बाद में डिसाइड करेंगे। और चलते हैं यहां पे ऊपर। अब यहां पर जाकर हम जो है एक बार वापस से कैफे लॉन्ज, या फिर मैं सिर्फ कैफे लिखता हूं, कैफे इन, फिर हम यहां पे जो भी सिटी है उसका नाम लिखेंगे। अब देखो यहां पे सिटी का नाम इसलिए जोड़ना जरूरी है क्योंकि ये एक कैफे है। अब कैफे जो है वो पूरे ऑस्ट्रेलिया में बेस्ट बनाने का कोई फायदा नहीं है, बाद में definitely we can go with that, but as of now हमें सिर्फ उसकी सिटी के अंदर उसको पॉपुलर करना है। सिटी में नंबर वन आएगा तभी उसको बिजनेस मिलेगा। अब पूरे वर्ल्ड पे जाने का कोई बेनिफिट नहीं है, इसीलिए हम यहां पे जो है उसकी जो सिटी है एडिलेड, इसके साथ में हम यहां पे जाएंगे, कैफे इन एडिलेड। तो यू कैन सी यहां पर जो है उनका अभी नाम नहीं आ रहा जो आना चाहिए था। तो यहां पे हमें एक और कीवर्ड मिल गया, यू कैन सी यहां पे बेस्ट कैफे इन एडिलेड। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, राइट। तो ये कीवर्ड हमारा हो सकता है। नीचे चलते हैं थोड़ा सा और नीचे चल के देखते हैं कि की हमें यहां पर क्या-क्या मिल रहा है। तो यू कैन सी यहां पे कैफे इन एडिलेड और ये कुछ नाम्स वगैरह आ गए, ये आ गए, और उसके बाद बेस्ट कैफे इन एडिलेड। तो मैं ये वाला कीवर्ड जो है इसको मैं कॉपी कर लेता हूं या सीधा लिख लेता हूं।
लेट्स से यहाँ पे हम कर लेते हैं Best Café in Adelaide. थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा डेफिनेटली इन सब चीजों में, क्योंकि Real Project के ऊपर मैं काम कर रहे हैं तो मैं हर चीज आपको बता रहा हूं, राइट। तो यहां पे जो आपका अब लिखा है कैफे नॉर्थ एडिलेड, राइट, ये कीवर्ड हो सकता है लेकिन हमें उसका एड्रेस देखना पड़ेगा। तो चलिए एड्रेस देख लेते हैं, इसका एड्रेस क्या है, सो दैट कि हम एड्रेस बेस में भी टारगेटिंग कर सकें। तो मैं वापस एक और टैब खोल लेता हूं यहाँ पे और वापस हमारा जो ब्रू कैफे लैंज एडिलेड है उस पे चलते हैं। तो इसका एड्रेस जो है वो क्या है वो हमें यहाँ पे देखना इंपॉर्टेंट है। तो यू कैन सी यहाँ पे सेवेंटी सिक्स स्क्वायर, राइट। सो यहाँ पे हम जो है इसको भी कर सकते हैं, लाइट स्क्वायर भी कर सकते हैं, सेवेंटी सिक्स लाइट स्क्वायर कैफे। तो हम यहाँ पे डाल सकते हैं सेवेंटी सिक्स लाइट, फिर उसके बाद क्या है आपका, तो मैं एक काम करता हूं ये ऐसे ही ले लेता हूं और यहां पे लिख देता हूं, ये मैंने लिख दिया। और इसको जरा वापस से हम थोड़ा सा रेज कर लेते हैं, इसमें लिख देते हैं cafe at, right, cafe in, या इन कर दो या एट कर दो, या हम यहां पे कर सकते हैं like lounge cafe 76 light square Adelaide, right. तो ये हमने जो है हमने एक कीवर्ड और फाइंड आउट कर लिया जो कि एक स्पेसिफिक लोकेशन को भी टारगेट करेगा। तो ऐसे कुछ जो हमने हम जो समझ सकते हैं, राइट, वो हमने यहाँ पे कर दिया। और एक और कीवर्ड हम बना सकते हैं लाइक बेस्ट, से फॉर एग्जांपल, uh, लाउंज कैफे हम कर सकते हैं, uh, लाउंज कैफे इन, uh, एडिलेड कर लेते हैं, बिकॉज इसके ऊपर में हमें ज्यादा रिसर्च करनी है, राइट, उसके ऊपर में हम उसको फेमस करना चाहते हैं। सो ये हमने कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ये तो हमने अपने हिसाब से सर्च करा, बट अभी जो है हम इसको अपने हिसाब से ना करके हम यहां पर और क्या कर सकते हैं, तो गूगल क्या बोलता है, तो हम चलते हैं यहाँ पे एडवर्ड के अंदर, और एडवर्ड में हम चलते हैं यहाँ पे कीवर्ड प्लानर के अंदर। तो कीवर्ड प्लानर के अंदर चल के मैं यहां पर एक जो कीवर्ड मुझे यहाँ पे बेस्ट लग रहा है तो यहाँ पे इसको ले लेता हूं, Best Café in Adelaide. तो मैं इसको यहां पे लिखता हूं और गेट रिजल्ट पे क्लिक करता हूं। तो गेट रिजल्ट पे क्लिक करा तो यू कैन सी यहां पे काफी सारे हमारे पास में ऑप्शंस आगे हैं कीवर्ड के। तो ये देख सकते हैं, थोड़ा सा और देख लेते हैं यहाँ पे। अगर आपको कुछ लगता है, आप देखो नाइस कैफे एडिलेड है ना, तो ये नाइस जो है ये आपका अभी जिनका कोई वॉल्यूम वॉल्यूम नहीं है तो वो तो हमें चाहिए नहीं। टॉप कैफे वगैरह ये काम कर लेते हैं, इसको पूरा एज इट इज। अगर कोई ऐसा कीवर्ड नहीं है, मुझे नहीं लगता कोई ज्यादा कीवर्ड्स हैं इसके अंदर में। So what I do is मैं इसको सीधा ही डाउनलोड कर लेता हूं। बट डाउनलोड करने से पहले यू कैन सी अगर आप ऊपर ध्यान देंगे तो यहां पे जो लोकेशन है ये इंडिया के हिसाब से है, बट हमारा जो क्लाइंट है वो कहाँ पे इंडिया में नहीं है, राइट। तो मैं इसको एडिट पे क्लिक करता हूं और इसको मैं डिलीट करता हूं और डिलीट करके अब हमें वो टारगेट लोकेशन भी देखनी पड़ेगी, क्योंकि उसी कीवर्ड हम जो उस लोकेशन के लिए कीवर्ड ढूंढ रहे हैं। तो मैं यहां पर डालूंगा Adelaide South Australia, Australia city, right. इसको मैं टारगेट कर लेता हूं। तो ये हमारी जो है सिटी है और उस पे सेव पे क्लिक करते हैं। So now you can see हमारे पास में यहां पर कुछ चेंजेस आ गए, राइट। अब हमारे पास में जो keywords हैं वो चेंज हो गए हैं। तो अब देखते हैं कि कितने keywords हमें यहां पर मिलते हैं। सो, यहां पर अभी कुछ ज्यादा क्या नहीं keywords हैं। अगर और जब बहुत ज्यादा keywords होते तो मैं यहां से फिल्टर लगा सकता था, राइट। मैं यहां पे ऐड फिल्टर पे क्लिक करके मैं फिल्टर्स लगा सकता था, बट ठीक है अभी हमने कोई नहीं लगाए तो हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं सीएसवी में। और एक बार सीएसवी डाउनलोड हो जाए, यू कैन सी इसको ओपन कर लेते हैं। लेट मी ओपन दैट। अब यहां पर सबसे पहले ये जो ऊपर वाली जो है इसको तो अपन डिलीट कर देते हैं और डिलीट करने के बाद करेंसी मुझे नहीं चाहिए, तो जो चीजें मुझे नहीं रिक्वायर्ड है वो मैं डिलीट कर देता हूं। आ, ये परसेंटेज वगैरह हमें नहीं चाहिए है तो मैं इसको भी डिलीट कर देता हूं। और कंपटीशन डेफिनेटली चाहिए और उसके बाद हम यहां पर इसको डिलीट कर देते हैं। सो ये हमने यहाँ पे कर दिया, जो हमें चाहिए तो वो हमने रख लिया। और यहाँ पे कंपटीशन इंडेक्सिंग वगैरह, खैर एनीवेज इसको हम डिलीट कर देते हैं, we don't need this also. हमें एवरेज मंथली सर्च क्या है, वॉल्यूम क्या है, यानी कि तो मैं यहाँ पे इसको रीनेम कर देता हूं आपके लिए वॉल्यूम। तो ये आपका वॉल्यूम हो गया और ये हो गया हमारा कंपटीशन और ये हो गए हमारे keywords. अब कितने keywords आए, यू कैन सी सिर्फ 22 keywords हमें मिले, विच जिसमें आपका एक तो ये कंपटीशन अननोन है, तो बेस्ट कैफे इन ये एक ईयर को टारगेट किया गया। अब हम इससे आगे आगे तो ये कीवर्ड हमें नहीं चाहिए, इसको डिलीट कर देते हैं। Best Café in Adelaide तो ये रहने देते हैं, बट इसका जो कंपटीशन प्लस वॉल्यूम है वो अननोन है, राइट। तो ये जो है अभी अननोन है, but I want to keep this. Let's see हम और क्या कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले इसको, अ, वापस फिल्टर लगाते हैं, यहाँ पे लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट पे क्लिक कर लेते हैं, सॉर्ट कर लेते हैं, तो हमारा ये हो गया। तो पहले वाले पे आपका कंपटीशन लो है, एडिलेड बेस्ट कैफे, तो मुझे ये रख लेता हूं। कूल कैफे एडिलेड, अब ये जो कूल कैफे है एक देख लेते हैं, इसको, अ, करना है। गुड कैफे एडिलेड, डेफिनेटली हम इसको रख सकते हैं। अब ये मुझे नहीं चाहिए, है ना, क्योंकि ये एक किसी कैफे का खुद का नाम हो सकता है। Best breakfast cafe Adelaide, तो डेफिनेटली अब यहां पे जो है अगर क्लाइंट आपका ब्रेकफास्ट देता है तो you can go with this, अगर नहीं देता है तो डेफिनेटली आप इसको छोड़ सकते हैं। अब ये भी मुझे नहीं चाहिए बिकॉज ये आपका अलग चला गया, इसको हटा देते हैं। Best cafe in Adelaide C B N, इसको भी हटा देते हैं।
Best cafe in north, और इसको भी हटा देते हैं। क्यूट कैफे नहीं, हमें इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो जो keywords आपको नहीं चाहिए आप वो रिमूव कर दें। मैं थोड़ा सा फास्ट कर लेता हूं। सो ये बीच के जो है मुझे नहीं चाहिए है तो मैं इसको हटा देता हूं। And beach cafe, best cafe इसको भी हटा देते हैं। ये पोर्ट भी नहीं चाहिए। Best new cafe Adelaide, ये एक कीवर्ड रख लेते हैं क्यों, बिकॉज ये नया कैफे है। और वेगन कैफे हटा देते हैं, ये भी हटा देते हैं। नाइस कैफे एडिलेड, नाइस ऊपर वर्ड यूज नहीं हुआ, ठीक है, इसको यूज कर सकते हैं हम। <clears throat> Nice cafe in Adelaide, so what I will do is मैं एक को रख, इसको रख लेता हूं, उसको हटा देता हूं। टॉप कैफे एडिलेड कर सकते हैं and best cafe in Adelaide. तो आई थिंक ये वाला जो कीवर्ड है इसको भी अपन रख लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पे कुछ keywords निकले के आए। तो यू कैन सी यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है हमारे पास में अगर काउंट देखें तो आठ कीवर्ड जो है यहाँ पर है हमारे पास में, और इनको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूं एंड कॉपी करके जो हमने एक्सेल शीट बनाई है उस पर चलते हैं और यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जाकर पेस्ट करने से क्या होगा, हमें पूरा डिटेल मिल जाएगी। तो यू कैन सी यहाँ पे ब्रू कैफे लॉन्च, तो इसका वॉल्यूम तो है नहीं है और कंपटीशन तो डेफिनेटली इसका लो है। And cafe lounge opening hours, तो इसको मैं नहीं कंसीडर करना चाहता हूं, इसको मैं हटा देता हूं। Best cafe in Adelaide already I think I have covered in best cafe new word है यहाँ पे, तो बेस्ट कैफे इन एडिलेड, तो यू कैन सी मैंने ऊपर ले लिया है, तो इसको भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। कंपटीशन डेफिनेटली इसके अंदर लो है। And lounge cafe seventy six Light Square Adelaide, तो ये एक कीवर्ड मैं रख लेता हूँ बिकॉज ये टारगेट जो लोकेशन है उसको यहाँ पे uh, कर रहा है, तो इसको भी रखा जा सकता है। And best lounge cafe in Adelaide, तो बेस्ट लाउंज कैफे कहीं कीवर्ड नहीं है। तो यू कैन सी मेरे पास में यहां पर कुछ ऐसे keywords हैं जो मेरे सामने समझ में आए हैं। अब इनमें जिस अभी इनमें से कौन से प्राइमरी रहेंगे और कौन से सेकेंडरी रहेंगे उसको अगर करना चाहते हैं तो पहले तो ये देख लेंगे कोई डुप्लीकेट तो नहीं है। ब्रू कैफे तो डेफिनेटली एक आ, मैं यहाँ पे इसकी प्रायोरिटी डिफाइन कर देता हूँ, प्रायोरिटी, तो प्रायोरिटी में इसको मैं देता हूँ एक नंबर, और बेस्ट कैफे इन एडिलेड तो डेफिनेटली इसको भी मैं वन दे देता हूँ। इस पे मुझे थोड़ा सा डाउट है, तो what I keep do is मैं इसको जो है तीन नंबर पे रख लेता हूँ। Best lounge cafe in Adelaide, तो इसको भी मैं वन पे कर देता हूँ because best lounge cafe in Adelaide, चलो ठीक है, it's okay. Adelaide best cafe, इस पे वॉल्यूम बहुत अच्छी है, so I will keep it. And cool cafe, cool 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 तो आई डोंट थिंक सो, तो मैं इसको टू पे डाल देता हूँ because good cafe definitely good एक वर्ड है, अच्छा है, यूज कर सकते हैं। एंड uh, ब्रेकफास्ट को आई गो विद थ्री, इसको तीसरे नंबर पर डालूंगा। मुझे क्लाइंट से चेक करना पड़ेगा कि वो ब्रेकफास्ट देते हैं कि नहीं देते हैं। और यहाँ पे best new cafe adelaide, तो इसको मैं यूज कर लूंगा। नाइस कैफे, और ठीक है, आई डो एक बार क्लाइंट से मुझे चेक करना पड़ेगा। एज ऑफ नाउ मैं इसको अलग कर लेता हूँ। टॉप कैफे एडलेड, तो इसको जो है बिकॉज टॉप वर्ड यूज हुआ है तो मैं इसको टू में रख लेता हूं, बिकॉज आई डोंट थिंक कि ये ज्यादा जो है यूज किया जा सकता है, बट ठीक है इसको रख लेते हैं, एक काम करते हैं रख लेते हैं। अभी हम क्या करते हैं, इसको फिल्टर कर लेते हैं। तो लेट्स सी, इसको फिल्टर में ऐड कर लेते हैं और फिल्टर में ये हमने कर दिया। तो जो एक नंबर वाले हैं तो डेफिनेटली वो मुझे चाहिए हैं, तो मैं इनको एक अलग कलर कर देता हूं जो मेरी रिक्वायरमेंट के हैं। इनको मैं एज अ प्राइमरी डिफाइन कर सकता हूं और बाकी जो है मेरे पास में डाउट है तो उनको हम बाद में करेंगे। तो यू कैन सी ये कुछ ऐसे keywords हैं हमारे पास में जिनके ऊपर में हम रैंकिंग करवा सकते हैं। तो पहला एक दो तीन चार पांच छह एंड सेवन, तो यहां पे सात कीवर्ड हमने ऐसे इस्तेमाल करे हैं। और या फिर मैं ये जो फाइव थाउजेंड है कूल कैफे में कंपटीशन लो है तो मैं एक काम करता हूं इसको भी कंसीडर कर लेता हूं अभी के लिए। तो let me go with this and ये हमारे कुछ ऐसे keywords हैं जो निकल के आ गए जो बेस्ट है मेरे लिए। अब इसके साथ साथ में आपको जब भी keyword research करते हैं सबसे पहले आपको उसका क्या देखना होता है, तो बिजनेस टाइप डेफिनेटली हमें पता है कि क्या है, इट्स अ लाउंज कैफे है ना, तो ये मैं कैफे लिख देता हूं। और उसके बाद में हम यहाँ पे आ, उसका जो है लोकेशन क्या है, तो लोकेशन डेफिनेटली यहाँ पे एडिलेड है ऑस्ट्रेलिया का, तो हम यहाँ पे आ, लिख देते हैं एडिलेड। एंड उसके बाद में जो है इसमें आपका टारगेट क्या रहेगा, टारगेट क्या होना चाहिए, तो टारगेट डेफिनेटली यहाँ पे स्पेसिफिक होना चाहिए, राइट, कि स्पेसिफिक कहाँ पे होना चाहिए, स्पेसिफिक एडिलेड होना चाहिए। तो ये चीजें जो हैं आप इसमें डिफाइन कर सकते हैं। तो ये चीजों के ऊपर में पहले तो आपको ध्यान देना है कि किस तरह का बिजनेस है, उसमें क्या तो कैफे है तो डेफिनेटली एक अच्छा खाना भी, यस हम लोग आगे चल के इसमें जो है बेस्ट फूड के लिए भी जो है बेस्ट फूड के लिए हम कुछ यहाँ पे यूज की कर सकते हैं अपने keywords को। एंड टारगेट लोकेशन हमारी स्पेसिफिक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो हमारे पास में कीवर्ड जो है वो रेडी है। अब इन keywords को हम स्टफ करेंगे हमारी जो नई वेबसाइट बनेगी उसके अंदर, राइट। तो चलिए अभी कीवर्ड कैसे रिसर्च कर जाते हैं ये आपको समझ में आएगा। थोड़ा सा वीडियो डेफिनेटली थोड़ा सा यहाँ पे इसका जो लेंथ है वो बढ़ गया है, बट ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है चीजों को आइडेंटिफाई करना और उसको आगे लेके बढ़ना प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है जी। चलिए मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then stay safe, good bye.